चलिए दोस्तों आपका अविवादन है एक और भेत पूंग इलेक्शन स्पेशल में अल्टिमेट जिवतिस कुरू इस समय आपको पता है 2019 लोगसवा स्पेशल दे रहा है आपको और जितने भी डिटेल्स हैं आपको आज की डिट में आज 13 मार्च है इस समय 12 बचकर और 28 मिनट हो रहे हैं और मैं आज अभी आपको एक दे चुका हूँ जिसमें दिल्ली के चीफ मिनिस्टर केजरिवाल जी है उनका दे चुका हूँ अब मैं आपको दे रहा हूँ बंगाल वेस्ट बंगाल में 39 सीट्स हैं टोटल दोस्तों लोगसवा का और इन सीट्स में जो मैंने निकाला है जो अभी वहां की चीफ मिनिस्टर हैं आपकी जिसको दिदी कहते हो उनकी जो सीट्स हैं टोटल वो आ रही हैं 21 21 एक किस सीट्स आ रही हैं उनकी आज की डेट में एक चीज मैं आपको बहुत बता दूँ कि तीन सीट्स यहां पर ऐसी हैं जिन पर बहुत ही close fight होने वाला है बहुत close fight होने वाला है लेकिन overall जो उनका आज का performance निकल के आ रहा है वो 30 sorry 21 का आ रहा है ममता वनरजी 21 तो देखते हैं अभी अगर इसमें कोई ups downs होंगे कही पर अभी के चूंकि सब contestants के नाम होने हैं तो उन नाम के अधार पर अभी और निकला जाएगा इनमें परिवर्तन भी आ सकता है नाक्रों में लेकिन आज की date में जो आक्रे आ रहे है वो यही आ रहे हैं कि ममता 21, ममता वनरजी 21 seats पर और वाखी जब हम दल निकालेंगे तो उनके बारे में भी आपको बताते रहेंगे कि कितनी किसकी seats आ रही हैं हमारी calculation, astrology calculation के अधार पर हम आपको time इसलिए बता देते हैं कि कहीं यह न लगे आपको या किसी और को कि यह detail यह आकड़े कहीं और से तो नहीं ले रहे हैं तो मैं time बताऊंगा आपको कि इस time में इसको कर रहा हूँ और उसी समय लोड भी करूँगा यूटूब पर तो अभी इस समय ठीक साड़े बारे बज़ रहे हैं 13 मार्च के और मैं इसको लोड कर रहा हूँ इससे ठीक पहले मैंने केजरी वाल जी का बनाया है और वो वीडियो लोड हो रहा है इसके तुरंत बाद ये लोड करूँगा आप देखिए कि हमारे केलकुलेशन हमारे रिजल्ट्स और बाकी लोगों के रिजल्ट्स में क्या अंतरा रहा है ज़रा देखिए इस चीज को और किसके डिटेल किसके आंक्रे किसके कैलकुलेशन जादा सही निकलते हैं यही चीज में अत्पूर देखने वाली है क्योंकि आप सभी मीडिया आउसेज भी लगे हैं सब एस्टर लोजर्स भी इसी पे लगे हुए हैं सब जितने लोग हैं वो इसी पे लगे हुए हैं तो उसमें पता चलना चाहिए ना कि आखिर कैलकुलेशन किसका सबसे सटीक बैठता है सबसे पास किसका बैठता है तो दोस्तों मैंने आपको ममतावनरजी के बारे में बता दिया कि 2019 के लोग सभाई एलेक्शन में 21 सीट बोज की डेट में जीत रही है और अगला मैं आपको बहुत जल्दी बताऊँगा उनकी सीट्स हमारे हम आपको बता दू कैलकुलेशन में 19 आ रही थी लेकिन 3 सीट्स पे बहुत ज़दा क्लोस फाइट है इसलिए ये 22 बन रही थी तो मैंने माइनस प्लस करके इसको 21 बनाया है तो इस हिसाब से 19 तो किलियर आ रही है ये 21 में आपको जो कैलकुलेशन दिया है वो आप इस कैलकुलेशन को ध्यान में रखिए अगर कोई चेंज होता है तो मैं आपको जरूर रता हूँगा तो बस इस वीडियो में केवल इतना ही अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करिए क्योंकि मैं अब लगवाग रोज ही वीडियो डालूँगा जब रोज डालूँगा तो आपके पास तुरंट हमारी जानकारी पहुच जाएगी क्योंकि इसको सब्सक्राइब करिए और साथ इगंटी का जो आइकॉन है उसको दवा के आपको तुरंत यहां से जब भी हम करेंगे वीडियो आपके पास चांद करी पहुच जाएगी और शेर करिए इसको अपने वेस्पंगाल के जो भी अगर आपके मिलने वाले हैं उन लोगों को बेजिए शेर करिए कि क्या इससिती है और अगर आपको यह अच्छा लगाए तो इसको लाइक भी करिए अगला वीडियो फिब में जल्दी ही देने वाला हूँ आज मैंने इन दुख का किल्कुलेशन निकाला था और भी किल्कुलेशन चल रहे हैं अगर और कंप्लीट होते हैं तो मैं और किल्कुलेशन आपको जल्दी ही देने वाला हूँ थैंक्यो वेरी मच आज के लिए नमस्कार